नमस्कार, जय हिंद। यदि आप आठवीं पास हैं, आपकी योग्यता आठवीं पास है तो आप सेंट्रल बैंक में 2024 के लिए अटेंडर के पदों पर भर्ती ले सकते हैं। इसमें किसी प्रकार का एग्ज़ाम नहीं होगी, बिना परीक्षा, और इसमें कोई भी आवेदन शुल्क नहीं है। इसमें महिला और पुरुष दोनों आवेदन कर सकते हैं। कैसे आवेदन करना है इसके पूरा प्रोसेस यहाँ पर बताया जाएगा। और ये ऑनलाइन नहीं, ये ऑफलाइन आपका, इसमें आपका इंटरव्यू के आधार पर चयन होगा। चलिए सभी चलिए सभी चीज़ों को जानते हैं किस प्रकार से आप central bank of India में एक भर्ती ले सकते हैं। यदि आप आठवीं पास हैं तो इसमें आसानी से आवेदन कर सकते हैं। सभी चीज़ों को जानते हैं। उससे पहले अगर चैनल पर नए होंगे, यदि आप पहली बार चैनल पर आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर सरकारी और प्राइवेट से जुड़ी छोटी बड़ी वैकेंसी के बारे में जानकारी दिया जाता है। इसका लिंक भी बताऊंगा किस प्रकार से आप कहां से फॉर्म प्राप्त कर सकते हैं और उस फॉर्म को भर के आप आवेदन कर सकते हैं। उससे पहले क्या-क्या जानकारी है इसके बारे में जान लेते हैं। देखिए, central bank of India में अटेंडर वैकेंसी निकला हुआ है 2024 के लिए। यदि आप आठवीं पास हैं तो आप विदाउट एग्ज़ाम, इसमें किसी प्रकार का एग्ज़ाम नहीं होगा और सेंट्रल बैंक में अटेंडर के पदों पर भर्ती ले सकते हैं। इसमें किसी प्रकार का एग्ज़ाम नहीं है और यदि आप आठवीं पास हैं तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। यह सेंट्रल बैंक की तरफ से विज्ञापन जारी किया गया है, इसमें किसी प्रकार का एग्ज़ाम नहीं होगा और यहाँ पर किसी प्रकार का शुल्क भी नहीं लगने वाला है। देखिए, यहाँ पर निःशुल्क फॉर्म आवेदन लिया जाएगा। इसके आधिकारिक वेबसाइट का लिंक आपको दे दिया जाएगा, कहाँ से आपको फॉर्म भरना है, यहाँ पर सारा Notification में भी बताया गया है। इसके अलावा आप इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर आवेदन फॉर्म भी प्राप्त कर सकते हैं और जो कि नीचे भी लिंक दिया गया है। यदि आप इसका विस्तार पूर्वक और डिटेल जानना चाहते हैं तो Vickey Study dot in website पर जा सकते हैं। वहां पर अलग-अलग प्रकार के गवर्नमेंट जॉब, प्राइवेट जॉब के बारे में बताया जाता है और वहां पर नई योजनाएं, फॉर्म भरने के तरीके ज़रूर वहां पर बताए जाते हैं, तो उसे ज़रूर फॉलो कर लीजिएगा। चलिए पहले पोस्ट के बारे में जान लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए, सेंट्रल बैंक की तरफ से विज्ञापन जारी किया गया है और इसमें अभ्यर्थी केवल आठवीं पास होना चाहिए। आठवीं पास है तो आप इस आवेदन फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। आयु सीमा इसमें देखिए तो आयु सीमा आपका देखिए 18 से 35 साल रखा गया, अधिकतम 35 साल रखा गया है, तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। यदि आप जो आरक्षित वर्ग हैं उनके समय सीमा में छूट दिया जाएगा और साथ ही अपनी आयु को प्रमाणित करने के लिए अभ्यर्थी अपना बालिका प्रमाण पत्र या फिर जन्म प्रमाण पत्र या मार्कशीट जरूर संलग्न करें। सैलरी यहाँ पर देखें तो देखिए यहाँ पर सेंट्रल बैंक में अटेंडर के पदों के लिए भर्ती के लिए यहाँ पर उन्नीस हज़ार सैलरी से शुरू हो जाता है। इसका जानकारी पीडीएफ Notification में भी दिया गया है, तो वहाँ पर भी देख सकते हैं। शैक्षणिक योग्यता यहाँ पर आठवीं पास होना चाहिए, किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड से आप आठवीं पास हैं तो डेफिनेटली आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। साथ ही स्थानीय भाषा कहाँ का आपका स्थानीय भाषा प्राप्त होना चाहिए, यहाँ पर भी दिया गया है, तो स्थानीय भाषा को पढ़ने और लिखने का ज्ञान जरूर होना चाहिए। आवेदन आवश्यक दस्तावेज यहाँ पर देखिए आठवीं का मार्कशीट बस लगेगा, बाकी आधार कार्ड, पैन कार्ड यदि है तो आप जाति प्रमाण पत्र है तो ये सब चीज़ें आप यहाँ पर संलग्न कर सकते हैं यदि है तो, ठीक है। मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी यहाँ पर सबमिट कर सकते हैं।
यदि चयन प्रक्रिया की बात करें, देखिए चयन प्रक्रिया इसमें इंटरव्यू की सहायता से होगा। यहाँ पर देखिए सेंट्रल बैंक में अटेंडर के पदों के लिए भर्ती यहाँ पर निकला हुआ है। इसमें इंटरव्यू के आधार पर सिलेक्शन होगा। इसके लिए आपको जो है मार्कशीट अपना ज़रूर संलग्न करें। आवेदन की तिथि यहाँ पर देखिए तो अभ्यर्थी को आवेदन फॉर्म 22 फरवरी 2024 से लेकर 13 मार्च तक आवेदन कर सकते हैं सेंट्रल बैंक की भर्ती के लिए यहाँ पर। तो यदि आप 13 मार्च से पहले वीडियो देख रहे हैं तो डेफिनेटली आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। देखिए इसमें आवेदन करने के लिए निःशुल्क है, आठवीं पास है तो आप आवेदन कर सकते हैं। आवेदन शुल्क देखें तो यहाँ पर देखिए central bank of India में निम्न पदों के लिए आवेदन शुल्क नहीं लिया जाएगा क्योंकि यह निःशुल्क आवेदन प्रक्रिया है। आवेदन कैसे भरें तो यहाँ पर देखिए आवेदन फॉर्म भरने के लिए यहाँ पर सबसे पहले दिए गए तिथि में तिथि में अपना आवेदन फॉर्म ऑफिशियल वेबसाइट पर जरूर आवेदन करें। देखिए सबसे पहले वेबसाइट विजिट करना है, नीचे वेबसाइट का लिंक दिया गया है तो यहाँ पर वेबसाइट में विजिट करना है। उसके बाद Notification वाले पीडीएफ पर क्लिक करना है। सबसे पहले Notification दिया है, उसके बाद फॉर्म दिया हुआ है। आवेदन फॉर्म को पूरा पढ़ने के बाद यहाँ पर आवेदन फॉर्म को अच्छे से पढ़ना है और उसको पढ़ने के बाद उसमें फॉर्म को भरना है। और आवेदन फॉर्म का लिंक नीचे भी दिया गया है और उसके बाद उसमें फ़ोटो चिपकाना है, साइन करना है और लिफाफे में एक बंद करना है उसको। लिफाफे में यहाँ पर एड्रेस दिया गया है, एड्रेस में आपको भेजना है। क्या एड्रेस है यहाँ पर देख लीजिए। तो देखिए अप्लाई करने के लिए यहाँ पर जो है नीचे Vickey Study आप जा सकते हैं, Vickey Study गूगल में सर्च करें और यहाँ पर वेबसाइट में जो है सबसे फर्स्ट पोस्ट ही आपका जो है वहाँ पर सेंट्रल बैंक के पूरा बताया गया है और वहाँ से आप फॉर्म को प्राप्त कर सकते हैं। तो इसमें एड्रेस यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर एड्रेस देख लीजिए, सभी दस्तावेज सहित एप्लीकेशन फॉर्म जो है यहाँ पर उसी स्कूल ऑफिस में 23 मार्च यहाँ पर दिया हुआ है 2024 के शाम 5 बजे तक। यहाँ पर regional head central bank of India regional office first floor at tower bank of Gorakhpur UP यहाँ पर आपका दिया हुआ है। तो आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं, यहाँ पर आवेदन भेजना है लिफाफे में। यदि आप आठवीं पास है तो यहाँ पर बैंक में नौकरी करने का मौका मिल रहा है सेंट्रल बैंक में, तो यहाँ पर आप आसानी से आवेदन कर लीजिएगा क्योंकि इसमें निःशुल्क है। आपको फॉर्म भरना है और दिए गए एड्रेस में लिफाफे में बंद करके आवेदन को सेंड करना है। तो ये था पोस्ट आप सबके लिए। उम्मीद है कि सारी चीज़ आपको समझ में आ गया होगा। एंड किसी प्रकार की क्वेरी होगा तो नीचे कमेंट में लिख दीजिएगा। एंड वेबसाइट जो है Vickey Study dot in Google में सर्च करके आप वहाँ पर प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा टेलीग्राम पर भी जुड़ सकते हैं, टेलीग्राम पर भी दिया हुआ है, तो टेलीग्राम भी आपका जो है नीचे लिंक है उसमें ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम ग्रुप में भी आपको जो है पीडीएफ प्राप्त हो जाएगी। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।